असलाम अलेकम दोस्तों मेरा नाव है मृमत सुईद और आप देख रहे हैं सबकेल भी यूट्यूब चैनल पर सेमारी यूट्यूब चैनल सबकाल में आप बहुत वह सागत है दोस्तों अगर आप हमारी है नहीं वीडियो से अग्डिटेप आए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कुरोना वारिस को लेकर जिया दोस्तों आप सभी को पता होगा कि इंडिया के अंदर यानि पुरे देश के अंदर आज एक बहुत पड़ा अहमकार मचा हुआ है बहुत ज्यादा जो है खोव फैलाया जा रहा है कुरोना वारिस को लेकर और बहुत ज्यादा जो है यह वारिस खतरनाक साबित हो रहा है और कई लोगों की जाने जा चुकी है तो कैसे है क्या है क्रोना वारिस से और कैसे हम अपनी सेफटी कर सकते है और जो है कहां से ये कुरोना वारिस आया और कैसे ये कुरोना वारिस आता है और इनके लच्छड क्या-क्या है इस बीमारी को होने के तो ये सारी चीज़े आज की इस वीडियो में हम समझेंगे तो मैं जुमसे पर ले बता दे कि हमारा जो ये चैनल है यहाँ पर हम जो है CSC के रेडिटरडड आरब जो कई वीडियोरश हते हैं उसके टेडर्ड़ लाते रहते हैं लेकिन जहां पर जोजे वीडियोर्ज हम ला रहे हैं इसको लाने का एक ही मुकसद है चुकि आप सबी को पता है कि देश का जो माहौल है जो पूरे दुनिया का जो माहौल है इस theology बहुत जदा प्रोभलम में चल ला आय पूरा ये देश पूरा ये विश्भ बहुत जदा ही में तकलीब से गुसर रहा है चुकि को पता होगी कि कई-कई स्कूल बंद कर दिये ग 얼마 सारे स्कूल बंद कर दिये गया है, जो ऐसे बाहर निकलने में तो अनुस्स फ्लाइडों को कैंसल कर दिया गया है, जो अधर जगे पर कमानी के लिए जा रहे थी इंडिया के अंदर उनके भी टेनों को कैंसिल कर दिया गया है यह बहुत सारे जमेले हैं तो आज इसकी वीडियो में हम सारा आपो समझेंगे और यह करोना वायरस आया कैसे और यह होता क्या है वो सारा जमेलाज की वीडियो में समझने वाले हैं वीडियो के साथ और साथ यह अगर वीडियो पसंद आया तो प्लिस सेल लाइक ज़रूर कर देना अगर बहारत के अबिया के अंडर की बात के रहें तोइंडिया के अंदर है हो चुके हैं इस बीमारी में के लपेट में आ चुके हैं अब यहां पर लिखा हुए भारत में भी कुरोना से संकर्मण के 137 मामलों की पुष्टी हो चुकी है इन में 113 भारती और 24 बेदेशी नागरिक हैं अब दोस्तों यहां पर कितनी खतरनाक जो है बास साबित हो रही है यानि 113 लोग जो भारत के हैं उनको भी कुरोना वारिस ने अपनी लपेट में डबोच लिया है और उसमें से जो 24 लोग है उनको जो है वो बीदेशी हैं उनको भी कुरोना वारिस ने अपनी लपेट में डबोचा हुआ है उसके बाद में दोस्तों यहां पर जो कुरोना अब तक का 145 देशों को अपनी चपेट में ले लिया है, यानि आप अगर बात करें कि कुरोना वारिष चीन से चालू हुआ और चीन से अभी कितना दिन हुआ है और कितनी जल्दी 145 देशों को कवर कर ले गया, हैनि 145 देशों को अपने अंडर में, अपनी लपेट में जो ह ये सारी चीज़े कहीं ने कहीं तो आपको जो है एक टेंशन में डाल देती हैं, एक समस्या में डाल देती हैं और एक स्कूच में डाल देती हैं कि आखिर ये कुरोना वारिष है क्या, और ये कुरोना वारिष आता कहां से है, और ये कुरोना वारिष रोकने के लिए, इसक हैं और हम किस तरीके से बस सकते हैं इसने कि दोस्तों आप अगर कोई कोई और को लपेटा गया को नवारिस ने लपेटा हैं अपनी पकड़ में तो कल आपका और बहुत ज्यादा जरूरी है और साथ में जो आपके आज पास की लोग हैं आपके जानने लोग है उनकी भी सेवटी आप बाहू को भी बताना आपका ये फर्ज है इसलिए हम अपने फर्ज को समझते हुई आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रहे हैं यहां पर आपके सारी चीज़े पढ़ सकते हैं बहुत कुछ यहां पर दिया गया अगर हम सारी डिटेल आपको होता है और जो है जिसमें से 137 लोगों को भारत के अंदर डिबॉचा गया इस करोना वाइरस की वज़े से और 113 भारतीय हैं और बाकी के जो 24 लोग है वह विधेशी है अब हम बात कर लेते हैं यह करोना वारस आया कहां से और यह आता आता क्यूं है और यह कहां से बनता है जो होता है वो जो है चिमगादर या छिपकली के अंदर पया जाता है अगर यहां पर आप देख आगे कि चीन जो है आपको पता होगा कि चीन जो है बहुत ज्यादा गंदी चीज़ों को खाता है यहां दोस्तों आपको यह चीज बहुत काईदे से पता होगा कि जो चीन है व वो बहुत खाता था चिमगादर को भूज कर तल कर खाता था चिमगादर को भी भूज कर तल कर खाता था और उनको काफी जदा मजा लता होगा तो फ्रेंस चीन के आज जो है चमगादर और छिपकली के अंदर कुरोना वारिस पाया जाता है यह जब छानबीन की गई है तो यह खबर निकल के आई है कि चीन के आज जो है कुरोना वारिस छिपकली और जो है चमगादर के अंदर में पाया जाता है सो वेंस यहाँ पर हम एक मुस्लिम धर्म हैं, हम मुस्लिम हैं, और हमारा जो मजाब है वो इसलाम है, यहाँ पर किसी धर्म के रिटेट हम बात नहीं कर रहे हैं दोस्तों, हम यहाँ पर आपको सिर्फ समझा रहे हैं, जो हमारा मायन मकसद है, जो हमारा जो फर्स है, वो हम जो कुरोना वाइस लिए चलना है, इसका जिक्र हमारे टुरान के अंदर बहुत पहले ता. यहाँ दोस्तों और यह भी ज् सesus प्रमारी कें ऐद हाँ. तु मेंस इस तरीके से वह खाते थे ज पूब्लान एक है इस गार इसे बचना चाहते हैं ऐसे सुरचिगнее चाहते हैं तो तो आया हैं guarStory रोल कोरोना वायरिस यहां पर इसका जो कोड है वो दिया गया है साथ ही खुद रहे सुरच्छित दूसरों को रखें सुरच्छित क्या करें और क्या ना करें तो यहां पर दोस्तों आपको बता दे कि यहां पर हम इसलिए बना रहें वीडियो ताकि आप यह सुरच्छित रह लगती है अब आप बिना हाथ दोए अपने जिसम पर कहीं भी हाथ लगाते हैं तो आपका जो है वो जो गंदगी वो सारे जिसम पर हो जाती ही तो कहीं न कहीं इससे भी आपको जो है करोना वारस होने का इस वारस का फैलना आपको जो है नुकसान दे सकता है उसके बाद में तो आपको जो छीख आती हैं और आप जो सांस लेते हैं उसका भी आप गादे से ध्यान रखें जब छीख आए तो आप अपने रुमाल एक लगा ले आगे ताकि जो छीख आए वो बाहर ज़ादा दूर तक न जाये और जो आपकी सांस है वो अंदर आए ज़ादा जो है मुँ के पास लगा लेना ताकि जो मुँ की सामने से कोई चीज उड़ती आ रही हो तो डाक क्लिया आपका मुँ खुला उसमें न गुज जा यह सारी चीजा आपको देख लेने हैं फिर उसके बाद में जो है अगर आप जो है किसी डिब्बे को छूते हो या कचड़े वाले क बोखार भी हो रहा है और आ पको एक नमी सी महसस हो रही है तो फ़ुरम आप जाके डॉक्टर को दिखाओ और उनको बताओ तो वह आपको यह आच चेकप लेंगे तो बता देंगे क्याफ़ क्याफ़ प्रॉब्लम है, अगर कुरोना वारिस है, तो भी आपको बताएंगे सारा कुछ, इस तरीके से आपको बोखार या खांसी या चीक जादा आरही हैं, तकलीफ हो रही है, सांस लेने में आपको ज़्यादा तकलीफ हो रही है, तो हैंए समझ लेना है, कि इसके लपेट में आ चुके हो उसके बाद में दोस्तों अगर आपको ज्यादा गोई प्रॉब्लम हो रही है तो यहाँ पर हिल्प लाइन नंबर दिये गया है आप इनसे जो है जो है कॉंटेट कर सकते हैं साथ ही यहाँ पर जो भीड़ भाड है जहाँ पर ज्यादा भीड़ इसलिए सारी चीज़ों से आपसे मताया गया क्योंके नहीं है साथ ही